हाई दिस इस विद्या बालन और वाचिंग एक्सपोज इंडिया देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अंशुलत्यागी बॉलिवूड एक्टर सोनुसूत की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है सोनुसूत के घर पिछले लगबग तीन दिनों से आयकर विभाग का सर्वे उपरेशन चल रहा है चनिवार को भी आईटी की टीम का ये सर्वे उपरेशन जारी रहा और आज भी यानि की रविवार के दिन भी ये सर्वे उपरेशन जारी है सोनु सूद को लेकर आईटी अधिकारियों ने एक बड़ा खुलासा भी किया है आपको ये भी बता दें कि आईटी विभाग ने सोनु सूद से जुड़ी जगहों पर तलाशे के बाद 20 करोड रुपई की टैक्स चोरी इसके अलावा 2.1 करोड रुपई का अवैद विदेशी दान और इसके अलावा 65 करोड रुपई के फर्जी लेंदेन जैपुर स्थितेक इन्फरा फर्म के साथ 175 करोड रुपई के सर्कूलर लेंदेन का दावा भी किया है शनिवार को इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा कि सोनुसूद ने 20 करोड की टैक्स की चोरी की है उनके चैरिटी फाउंडिशन एक एंजियो जिसे सोनुसूद चलाते हैं उसे 2.1 करोड रुपई का विदेशी चंदा अवैद रूप से हासिल हुआ है आईटी विभाग ने मुंबई, लखनो, कानपूर, जैपूर, दिल्ली और गुरुगराम समेथ कुल 28 जगहों पर सर्च ऑपरेशन किया आईटी अधिकारियों का अरोप है कि सोनुसूद ने कहीं फर्जी संस्थाओं से फर्जी और असुरक्षित लोन्स के रूप में बेहिसाब पैसे जमा किये थे आईटी विभाग का कहना है कि सोनुद चैरिटी फाउंडेशन जो की एक एंजियो है इसे एक्टर ने जुलाई 2020 में उस दौरान इस्थापित किया था जिस दौरान कोरोना काल चल रहा था और लोग परिशान थे आईटी विभाग के अनुसार एंजियो ने एक अप्रेल 2021 से अभी तक 18,09 में करोड रुपई का डोनेशन पाया है इस डोनेशन में से एंजियो ने 1.9 करोड अलग अलग राहत कारियों में खर्च किये है इसके बाद बचे 17 करोड रुपई अभी तक बैंक अकाउंट में ह इसका आज तक को इस्तमाल नहीं किया गया है इस बात का भी पता चला है कि चैरेटी फाउंडेशन द्वारा क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म पर विदेशी डोनर से लगभग 2.1 करोड रुपई की राश्य भी जुटाई गई है जो की FCRA के नियमों का उलंगन है IT विभाग ने 1.8 करोड कैश और 11 लॉकर रिकवर भी किये है आयकर विभाग का सर्च आपरेशन अभी भी जारी है खेर आपका इस खबर पर क्या मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देश दुनिया की ऐसी ही तमाम ख़बरों के लिए बने रहे हमारे यानिके एक आपका पड्याक आपके साहे जाए खोर दुरी मैं जो दीएर प्रिए घ्टूं Bread थेंगें।